Om Shri Ganeshay Namah my dear friends. तो आज हम एक लव टैरो रीडिंग बनाने लगे हैं जो कि होगी 11 से लेके 20 दिसंबर तक की। फ्रेंड्स, ये एक लव टैरो रीडिंग होगी जिसमें मैं सबसे पहले आपकी एनर्जीज निकालूंगी, फिर आपके पार्टनर की, फिर आपके पार्टनर की तरफ से love oracle messages and finally हम गाइडेंस निकालेंगे आपके लिए फ्रेंड्स। और मैं एक चीज़ कहना चाहती हूँ, जो भी लोग मेरे चैनल पर नए हैं, I welcome you all, but I request कि आप मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें, रीडिंग को अच्छे से देखें। कोई भी ये रीडिंग को अपने ऊपर ज़बरदस्ती इम्पोज ना करे। ये सन एंड मून राइजिंग के अकॉर्डिंग होती है, तो ये एक जनरल रीडिंग होती है, कलेक्टिव रीडिंग होती है उस सन साइन की। So take it as it resonates, ठीक है। सो हम रीडिंग को जल्दी से स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। सो Scorpio राशि, आइए देखते हैं आपकी क्या एनर्जीज़ हैं इस लव टैरो रीडिंग में फॉर नेक्स्ट 10 डेज़। क्या रहेंगी आपकी energies. Ace of Wands, the Hierophant, Six of Wands, the Empress and Seven of Wands. देखो, मुझे <clears throat> आपके कार्ड्स देख के दिख रहा है कि आप अपनी शायद मैरिड लाइफ को या फिर आप एक नेक्स्ट लेवल लेके जाना चाहते हैं। आप अपने पार्टनर को कहीं ना कहीं समझने की कोशिश कर रहे हैं। कहीं ना कहीं अगर आप उस सिचुएशन में देखिए, एक दो तरह की सिचुएशन है। एक तो वो जो ऑलरेडी इस अपने पार्टनर के साथ चीज़ों में है, अभी ऑलरेडी कुछ ऐसा नो कांटेक्ट नहीं है, कुछ ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, तो उसमें ये दिख रहा है मुझे कि आप आपस में अपने पुराने प्रॉब्लम्स को सॉल्व करके एक चीज़ों को ठीक करना चाहते हो, चीज़ों में एक न्यू बिगिनिंग करना चाहते हो, एक पैशनेट तरीके से। पीछे अगर आपसे थोड़े से भी गलतियां हो गई, कुछ इश्यूज़ हो गए, कुछ चीज़ें आपने गलत कर भी दी हैं, तो आप उनसे कुछ एक लर्निंग लेके शायद अपना उनके साथ एक अच्छा रिलेशनशिप दोबारा से क्रिएट करना चाहते हो। एक तो मुझे ये नज़र आ रहा है। एक दूसरा मुझे नज़र आ रहा है, अब आप अगर मान लीजिए दोनों एक दूसरे से बिल्कुल बातचीत नहीं कर रहे, बिल्कुल कांटेक्ट में नहीं है और इस टाइप का है, तो वहाँ पर मे बी आप लोगों के साथ डिस्कशंस कर रहे हो, या तो किसी बहुत समझदार इंसान से, एक फादर फिगर से या किसी दोस्त से राय ले रहे हो, मशवरे ले रहे हो कि मुझे अपने पार्टनर को या अपने पर्सन को किस तरह से चीज़ों को सही करना चाहिए, क्योंकि वो पर्सन आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं बहुत फुलफिलमेंट लेके आता है, बहुत खुशियाँ लेके आता है। एक तरह की आपको शायद लाइफ में ग्रोथ उसी पर्सन के साथ दिखती है। तो आप इस तरीके की मुझे एनर्जी में दिख रहे हो फॉर नेक्स्ट 10 डेज Scorpio. ये आपकी रीडिंग है। अब मैं आपके पार्टनर की देखती हूँ, क्या वो भी इसी तरह से कुछ फील कर रहे हैं या उनके मन में क्या है।
तो देखते हैं Scorpio के पार्टनर की क्या है feelings. The Wheel of the Year, the Page of Pentacles, Five of Cups, Ten of Wands, Knight of Wands. देखो वो भी इस रिलेशनशिप में इक्वली ही पैशनेट हैं और कहीं ना कहीं वो आपके साथ लाइफ को एक गुड लक वे में ही देखते हैं, लेकिन चीज़ें कहीं ना कहीं एक ऐसे लेवल पर आकर बर्डनड हो गई थी जहाँ पर उनके लिए भी संभालना शायद थोड़ा सा मुश्किल हो गया था। अगर उनकी मैं 10 डेज़ की एनर्जी कहूँ तो वो अभी फ़िलहाल बहुत ज़्यादा सैड एनर्जी में चल रहे हैं, या मे बी आने वाले 10 डेज़ में वो पीछे मुड़कर चीज़ों को देखेंगे, सोचेंगे कि क्यों उन्होंने अपनी तरफ से चीज़ें ठीक नहीं की, क्यों उन्होंने आपको मनाया नहीं, क्यों उन्होंने अपना एफर्ट नहीं डाला, क्यों उन्होंने एक कमज़ोर इंसान बन के आपको दिखाया कि जो एफर्ट नहीं करता। कुछ इस टाइप की रिग्रेटफुल एनर्जी दिख रही है कि क्यों उन्होंने आपको ऐसा दिखाया कि ये रिश्ता एक बोझ है या बर्डन है, जबकि ऐसा था नहीं। वो पैशनेट थे काफ़ी ज़्यादा चीज़ों को लेके, आप उनकी लाइफ में एक खुशी लाते थे, एक चीज़ों को अच्छे लेवल पे लाते थे, पर उन्होंने कैसे 9 ऑफ पेंटिकल्स जो एक होता है ना गुड लक का, एक खुशियों का एक कार्ड था, उससे उस सिचुएशन को उन्होंने एक रिग्रेटफुल जोन में लेके गए शायद पीछे। डेफिनेटली उन्होंने मल्टीटास्किंग की है या फिर दो लोगों में या दो सिचुएशंस में कहीं ना कहीं जगल किया है, कुछ आपको इस तरीके की सिचुएशन में डाला है जहाँ पे आप बहुत ज़्यादा सैड हो गए उनकी इन सब हरकतों की वजह से, और बहुत ज़्यादा आपको मतलब हर्ट हुआ है, मुझे दिख रहा है Scorpio. Maybe I don't know, आप मुझे ज़रूर बताना कि ऐसा कुछ उन्होंने क्या किया है कि आपको बहुत ज़्यादा सैड फील हो रहा है। ठीक है, मैं लव ओरेकल से आपके पार्टनर के मैसेजेस देखती हूँ फॉर Scorpio राशि। आइए देखते हैं सो क्या कहना चाहते हैं। Forgiveness, stop focusing your energy on past events. Your life is too precious to waste. You create your reality, what you think and dream and imagine. तो मे बी आप शायद फॉरगिव नहीं कर पा रहे हो, मे बी वो आपसे फॉरगिवनेस की उम्मीद रखते हैं कि शायद आप उन्हें आने वाले टाइम में फॉरगिव कर दें, माफ़ कर दें, चीज़ों को भूल कर दोबारा से ठीक करें और अपनी एनर्जी को वेस्ट ना करें। ठीक है, अगला है So you may not always understand why certain things happen. However, there is a higher life purpose to the events in your life. So turmoil, a blessing will be revealed. Maybe ये turmoil जो आप दोनों के बीच में आया, जो इतनी ज़्यादा पेन दे के गया आपको बहुत ज़्यादा, ये टर्मोइल कहीं ना कहीं आपको कुछ सिखाना चाहता है। इससे आपको एक, जैसे कहते हैं ना, ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, तो दुख में भी सुख ढूंढ लेना, या इस तरीके की एक सिचुएशन आपकी लाइफ में कुछ ऐसी आएगी तो मे बी <clears throat> कुछ आपको सीखने को मिलेगा, कुछ लाइफ आपको एक अलग लेवल पे लेके जाएगी धीरे धीरे। ये शायद वक्त के साथ रिवील होगा, ठीक है। सो ये फ्रेंड्स आपके लव ओरेकल मैसेजेस हैं। आइए देखते हैं Scorpio राशि के लिए डिवाइन क्या मैसेजेस देना चाहता है। So divine messages for Scorpio राशि देखते हैं। Within the next few months में भी अगले कुछ महीनों में कुछ ऐसी चीज़ें होने वाली हैं जो शायद आपको क्लैरिफाई करे divine. In the near future, once again the same message. Within the next few weeks, क्या है ये, क्या इतना क्लैरिफाई कर रहे हैं, वेट करने को कह रहे हैं आपको। तो मे बी अभी आपको कुछ टाइम वेट करने को ही कह रहे हैं डिवाइन। Scorpio, आपको लाइफ में ज़रूर कुछ अच्छा होने वाला है। देखिए क्लियर ही नहीं कर रहे कि एग्जैक्टली वो मैसेज है क्या। So wait if you believe, लेकिन आने वाले वक्त आपके लिए शायद बहुत अच्छा आने वाला है, कुछ ऐसी ब्लेसिंग्स आने वाली हैं, तभी आया ना ब्लेसिंग इन डिस्गाइज का मैसेज। सो आप वेट करें, कुछ भी ऐसा गलत डिसीज़न ना लें, कुछ भी ऐसा हौच पौच में ना कुछ करें, सोच समझ के चलें कि क्या है। All right, so I hope friends कुछ आपको रेजोनेट किया हो रीडिंग में। चैनल को SUBSCRIBE करना, रीडिंग को लाइक करना। मैं मिलती हूँ आपसे अगली रीडिंग में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।